हेलो आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में है और आज मैं और मेरी मम्मी डियेक्शन देंगे खांसर की वीडियो में 1971 इंडिया पाकिस्तान वार बांगलादेश इंडो पाकिस्तान वार हाउ टू बांगलादेश बीकम बीकम अफ्री नेशन तो यह वीडियो है खांसर की और यह रिक्वेस्ट आई है फॉन टीच की तरफ से तो आज हम दो पार्ट में वीडियो करेंगे क्योंकि यह वीडियो बहुत बड़ा है तो आधे में हम आज रियक्शन देगे और आधे में पार्ट टू बनाएंगे तो आईए पहले देख लेते हैं वीडियो और उसके बाद बात करते हैं सबसे पहले एक वर्णिंग भीया पाकिस्तान के लोग इस वीडियो को न देखे तो ही अच्छा है क्योंकि इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे हमारे भारत के बीर सिपाहियों ने दो सैनिकों ने मिलकर पाकिस्तान के 93 हजार फोजियों को घुटने टेका दिया था और सबसे बड़ा हार हुआ था और भारत के दो सैनिक मारे गये थे लोगे वाला में हम इस वीडियो में बताएंगे कैसे PNS गाजी को डुबा दिया गया ये भी बताएंगे कि चाइना पाकिस्तान का इतना बड़ा दोस्त बनता है लेकिन 1971 में क्यों नहीं बचा पाया ना अगर आप भारती हैं तो ही इस वीडियो को देखें पाकिस्तानी और बाहर के चाइनीज वगरा लोग इस वीडियो को न देखें यह उनके लिए तरह का बॉर्णीं है क्योंकि इसमें हम भारती सेना के हर उस वीर गाथा को बताएंगे जो एक हर भारती सुनना चाहता है ए तुझे डूस बातों को बताएंगे पाकिस्तानी इस वीडियो को क्यों न देखें तो भई आप देख लिए यहां क्यों न देखें क्योंकि हम आच्छा करने वाले हैं इसकी और इसका नक्सा किस से मैच करता है तो आप तो समझ में आ गया वही बुरा नहीं मानिएगा था कैलास मान सरोवर के उपर लेपुलेक विवाज जो चाइना के साथ हो रहा है इस वीडियो को फेस्बुक पर 55 लाख से जादे लोगों ने देखा अलग अलग लोगों ने अपने फेस्बुक हैंडल से इसको सेर किया और नेपाल के लोगों को पता चला कि हां भया इंड पाकिस्तान का जो वीडियो बनाने जा रहा है इस वीडियो को भी पूरे तरह इतना वाइरल के लिए कि पूरे पाकिस्तान के लोगों को पता चले कि वह उनकी ऑवकात क्या चीज है ध्यान से समझे जब भारत पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो उसी समय पाकिस्तान दो भ तेन के कि पाकिस्तान के वोग इन लोगों को बड़ा भंदे चाहर करके बने काम फरको उलता सीधी मेश्य कर्ते हो्ग पाकिस्तान के लोग इदर लोगो को पसंद mee करते थे इस पुर्वी पाकिस्तान के से अहूं मुझी ना हुझ जीद गाएर के पॉद्धानमंत्री के बब को सपतनी नहीं दिला रहे थे इसलिए 70 के चुनाओं जीतने के बाद सेख मुझी पूरामान जब देख है कि ऐसा है तो उन्हों ने अपना भासड दिया 17 साथ मार्च को और कहा कि अब हम इस पुर्वी पाकिस्तान को और देश बनाएंगे जिसका नाम रहेगा बंगलादेश इस वहसड के वज़ए से आरमी ने पाकिस्तान की आर्मीदें ने 25 मर्छ2021 को गिरकतार करके और लिप पस्मी पाकिस्तान में इनों जुल्म करना चालू कर दिया सेख मुझीबुर्रह्मान के गिरफतारी के दिरोध में यहां मुक्ति वाहिनी नामकर एक विद्रोही गुठ तयार हो गया था लेकिन पाकिस्तान के पस्मी पाकिस्तान के लोगों ने इस पुर्वी पाकिस्तान पे इतना भयानक जुल्म क उत्रिया कि इस पूरुवी पाक्स्तान में इस पस्चमी पाकिस्तान के लोगों ने यहां पर 30 ूंड लो में को प्नुटी लैक लोगों को हाओ दिया लुखा चार लाख महिलाओं का बलतकार का अपने देश के चार लाःतों का रिम किया यहां पर इतना भैयानक वो दिरिश है कि अगर हम उसको यूटूब पर दिखा देंगे ना तो यूटूब हमारे उपर क्लेम करेंगे आप यह सब इतने भायानक दिरिश्ट नहीं दिखा सकते आप अंदाजा लगाइए इनकी कुरूरता का यह अपनी देश पर इतना भयानक जूम कर रहे हैं इतना भयानक जूम इए जब तक यहां सांती नहीं होगा तब तक यह वापस नहीं जा सकते थे और संती का एक था कि यहां पर घुश के इनको मारा जाए तकि यह पश्मी पाकिस्टनी वाले लोग यह पर सुधर सखें तो इंद्रा गादी ने इसके लिए बात की जनरल फीर्ड मार्सल मानेक स उन्होंने सेनाप्रमुख मानिक्सा से कहा सेम मानिक्सा से कि अभी युद्ध कीजिया हम आदेश देते हैं अभी युद्ध कीए बंगलादेश पर हम अपने पड़ोशियों की इस तरह मरते नहीं छोड़ेंगे आप इस पर हमला कीजिये उस समय पुरी पाकिस्तान था मानिक कि सिकंदर की फोज भी हाथी लेके आई थी और कीचाड में फुस गई थी कि अगर यहां हम लड़ जाए पैति यहां वरसात रहेगा हम यहां उलच जाएंगे यह एरिया सूखा रहेगा चाइना का उपर से एरिया सूखा रहेगा यह अमला कर देंगे अमको तीन और से लाई 1271 में हमारी जो थी भारत और रूस की एक समझाता पर सहस्ताक्षर हो गया अब हम लोगों ने पाकिस्तान को एक बारूद के धेर पर बैठा दिया था इंतजार था तो इस बात का कि उस बारूद के एक चिंगारी की अग्ता पाकिस्तान तबाह हो जाता है इत्फाग नेख सबलाव जात के कुश्च सब्सकMore कैने कि बाफ के सामने पाकिस्तान के सब्सक्राइब करतेते थे मतला मानवता पूरी खतं कर दिया वहां पर तो भारत ने कहा किए सम्सक्राइब ही कि भारत ना इधर कमजोर है और भाइया इधर हम कमजोर थोड़ी है इधर कंसानीक रखें रखें अगया मतला की थोड़ी है कि हम कमजोर हो जाएंगे बाइया का जा टेनि है इसके धूणर पर पठान कोट पर चंडीगर पर यहां पर आगरा हवाईयदे पर तब अटोड हमला कर दिया एरफोर्स का इतना भायानक हमला पाकिस्तान का भारत पर हुआ कि भारत देखते रहा गिया दर्द अथरद पाकिस्तान की जहाजे इंट्री मारे कई सब भारत में उसकी एरफोर्स इंट्री कर दिए इतना भायानक हमला था इतना भायानक कि भारत का एक भी सैनिक नहीं मारा समझ रहना कितना भायानक हमला था अरे बाई आप यहां पर घूस जाएगे हमारे देश में तो क्या हो जाएगा भाया भूस मुटा यहां लोड़ा हुए हांथी घुड़ा थोड़े होई हारत तो इसी का इंतजार कर रहा था देहात में काहवत का जाता है कि रोए के रह प एक चेकर लिया इसी भीच पाकिस्तान को एक खतरनाक ख़बर लग गई मैं धी खवर भाई तो देखिया पाकिस्तान को खबर लगी कि भारत की जादेतर्स फौज इस पूरवी पाकिस्तान के लिक लॉट ई और यहां राजस्थान के जैसल ने जिला में एक जगा है लोगे वाला में इंट्री मार दी, पूरी भयानक टाइंक लेकर, सफाज लेकर, इंफेंट्री लेकर आव उसको वोग लॉगे वाला में घुशने के लिए चल दी और लोगे वाला में भारत के पास कैवल 120 सिपाही थे, वो लेक सोबीस और उन पर वो हजारों की संख्या में तूट पड़ें लेकिन घवराना नहीं चाहिए क्योंकि चीटियां तादात में कितनी भी क्यों न हो जाए गन्ना घजीट के नहीं ले जा सकती हैं लोंगे वाला में जो ड्यूटी थी उस समय कुलदीब सिंग चानपू सब्सक्राइब कि आप से जो लड़ने आ रहा है न पाकिस्तान की और से वो ब्रिगेडिया तारीक मीर आ उसके पास टैंक है अठाइस तो फोज है बहुत ही तेज रफतार से आ रहा है आपके पास केवल 120 जवान है कुलदीब सिंग आप पीछे हट जीए आप पीछे हट ज सब्सक्राइब के पास है उन्होंने का आलसा सीख नहीं हट सकते हम हम दिखा देंगे कि हम 120 भी उन पर क्या पढ़ेंगे भारी बढ़ेंगे इनके पास नहीं टैंक को उड़ाने के लिए कोई संसाधन थे टैंक को मालने के लिए जीप पर लगा हुए छोटा सा तोब था औ इन्होंने दिमाग लगाया इन्होंने क्या किया जो खाली रेगिस्तान था ना उसमें ना आगे की और तीन ठो ओरीजिनल माइन्स को लगा दिया और जो खाना खाने वाला टीफिन होता है ना चार खंदे वाला इसे उस टीफिन को इन लोगोंने रहतो रहत ना बिचा दिय सब्सक्राइब तो और फिन करो इनजिनियरों को बलाओ पूरा माइनस निका लो जो हमारे मेजर कुल्दीप इसे जानते थे बाबू अगर हम् तो रात भर रोग दिये ना, तो सुबह हमारी एरफोर्स आईगी, तुमको जिंदा नहीं छोड़ेगी, इसलिए इनोंने पूरा टिफीन बिछाया था, इन पाकिस्तानियों ने छे धंटे लगा दी उनको निकालने में, इंजीनियर आते तो दर के मारे टिफीन निकालते तो तो निकालते उनको ने पूरी रात बिटा दी तीन बज गिया, तीन बजए इनों इनको पूरा सन्नाता दिखा कि भाया, यह तो टिफीन है, यह रिगिस्तान में तो टिफीन है, अब उन्होंने कहा कि आदेश दिया, हमला करो, कुलदीप सिंग जो थे, चान्दपुरी उन आपने फोजीयों को नो तो किलोमीटर एरिया में बिछा दिया थे एक उधर एक इधर एक इधर तो चारों और से फाइरिंग होती थी पाकिस्तानियों को लोगी ना कि भाई हमको गलत इंफरमेशन मिल गया है 122 मिलके इसे थोड़े मारेगा सब वुदर से गोली इधर से गोली धा अठर बॉर्म गोला ता हूं सब चल रहे हैं इतना भयानक कोई एक इसे अधर मारता है नहीं भाई इतना भयानक इस तूँंशान एरिया में कहां से कौन मार रहा है तो आप तबाही मचा दिया कुलडीप सिंग चानदपूरी ने क्या तबाही मचाया था आप देखना चाहते हैं तो देखिये उन लोगने क्या तबाही मचाया था ये हैं पाकिस्तान का टैंक इस भजजी उड़िया तरम तरम ने थेंक का तूथूर-तूर तूर दिया आने वाली पीडियों को प्रेणा देगी बताइए इतना सुंदर गारी लेके आया था प्राकिस्तान मारने के लिए हां बचा रहा है अरे मेजर साहब आप भी बच्चा है बच्चा को थड़ा आराम से मारी दिखिए इसका थोबड़ा बिगार दिया गाड़ी क्या हो है लेक दिन में दिखता तो कुछ दाल पूरा दम भायानक तबाही मचा दिया मेजर कुल्दीप सिंग चांदपूरी ने इनके आगे कौन खड़े थे ब्रिगेडियर पाकिस्तान के ब्रिगेडियर साब ब्रिगेडियर साब को काने लगी बहुत बुरा मार रहा है सब तब तक हो शुबा, शुबा के वक्त हमारे जो हंतर जहाज थे उस समय जो हाजे थी वह हंतर जहाज थी यह उंतर जहाज रात में नहीं उड़ सकती थी लेकिन दिन में उंड़ सकती थी रात भरत कुलदीर सिंग चांपूरी ने ऐसा कूचा पाकिस्तानियों को इतना कूच दिया कि भोर हुआ तो बाकी का कसर पूरा कर दिया हमारे हंटर भीमानों यह हंटर भीमान जब आएं सब तो इतना भयानक तबाही मचाएं सब पाकिस्तान के जहाजों का कि आप हुलिया देखेंगे न, पाकिस्तान के टाइंग काई से पड़ गया इसा, टाइंग पूरा तबाह हो गया है सब, पूरी तरह धोस्त हो गया, इतनी भयानक युद में, तीन तारीक को पाकिस्तान ने हमले की सुरुआत की, और ये चार तारीक का सकल देखिए पाकिस्त का, इतना भयानक धची उड़ा दिया पाकिस्तान का, जिसका कोई हद नहीं, पाकिस्तानियों को दुम दवा के भागना पड़ा ग्रीडियर सा भागे, और कहें कि भाग भया, न तो इस अब जान ले लेगा सब, हम लोगों ने पाकिस्तान के टैंकों को अपने आ रख लिय है, म्यूजियम में, आज भी जाके देखेगा न, तो इन टैंकों को डर के मारे पाकिस्तानी छोड़के भाग गए, भागो भाई यहांपर, यह 120 जवानों का जलवा था, और पाकिस्तानी कहते हैं, कि हिंदुस्तान के लोग क्या लड़ेंगे, अरे भईया, हम चीन पे वी थी न, गर के मारे वो लास उठाने नहीं आये थे, लास गी दखा लए था, हम लोग बोल लेते कि भाईया, हम गोलि नहीं चलाएंगे, पाकिस्तान हम लोग को दमकी देता है, आज भी वो नहीं सुद रहा है, आज भी हम ने चाईना पे वीडियो बनाय था, उस पे वो हम क को धंकी देता है कि भारत की आर्मी कुछ नहीं कर सकती है अरे भाया आप सोचिए गाभी मत अभी के समय में तो मत सोचिए गाजनते हैं क्यों देख लीजे इधर अभी कौन वैठा है भारत में समझना रहा है आप लोग तो पहले पाकिस्तान वाले लोग इस बात पर रिसर्च कीजिए कि इनमें जादे खतरनाक कोन है आपके लिए आप लोगो तो अभी देखिए ध्यान से यहां पर पाकिस्तान ने जो हार हुई थी लोंगे वाला में यह हार में पाकिस्तान की तो कमर टूटी और पाकिस्तान का पूरा मनोबल टूट गया कि सब्सूरा एक सोप्रीस मुमिन के और इसे को इसे दो दिया सब बताएं इतना भयानक धोई जाता है तो यह सुरूआब तो इन्हों ने किया तीन तरी को चार तरी को हमने दो दिया अब बचा नेवी नेवी कही कि भैया आइमी को मौका दिये एerफोर्स को मौका दिये रात में आर्मी धोई सुबा में एरफोस धोंगे, हम नहीं धोएंगे, हम भी धोएंगे, नेवी कब पहुची पांट दिसमबर 1971 को करांची पहुंच गे और करांची में जब पहुची न तो करांची को तबाह कर दिया, इतना भयानक mum bright信 किया करांची पर कोई دीन कंदर्गापर आग लगा था, औ और काराची बंदर्गाह को उन्हों आईसा घजी उडाया जिसे लग रहा था सिंदुर सभ्वेता बना दिया उनको तो पाकिस्तान की पश्चिनी पाकिस्तान का कमर को दिया पाकिस्तान मालों ने कहा कि सब बोल रहा था सब कि हम इस डिफेंसिव है जादे हमला नहीं करेंग आप देखेंगे हाल किया था सब करांची पहुंच किया था नहीं पाकिस्तानी हो को यह पाकिस्तानी भाग घया थे वह ग्वाधर पूराज्ज चला जाएगा इन से बलुचिस्तान चुप के गई थे लो गवाधर बंदर गाप पे अगर हम जूट बोल ले हो तब खुद पत कि अपने यहां के इतियास में हिंदु यह ग्वादर बंदरगा पे छूप गये थे सब आप देखिए करांची का क्या हाल हुआ था उस समय हमारी एर नेवी ने क्या हल किया था पाकिस्तान का जितना जहाज बस मिल जाए कि भई यही जहाज किसका है तो जब पता चले कि भई भज़ी उड़ा दिये लोगों को अरे बैगा बच्चा है बिगड़ गया है तो थोड़ा सा अराम से नहारीए गाए कि देख रहे हैं इस तोरॉसा मारा पूरा पाकिस्तान के करांची बंदरगाहे हुए गया तो पाकिस्तान का इधर से को पूरा का फूरा पूरा भज़ी फिर दिया अभी सुरुआत हुए युद केकेवल दो दिन हुए हैं आप दिल थाम के रखिये अभी युद लंबा चलने वाला है तीन दिसमबर को स्टाट किए चार दिसमबर को हम लोग लोगे वाला दो दिये अब 5 दिसमबर को कराची अब पाकिस्तान ने भारतियों को कि जाके मार के आउकिस को बिकरांत कूछ तो वाकई उस समय हमको युद्ध जीतने में बहुत दिक्कत आगी थी तो यह गाजी कई से दूबा इसको हम लोगे वह खराग जहास से मारती हैं तो इधर समझते हैं कि जब उधर इतना भयानक धोय हैं तो इधर कि इतना बुरा धो तो हमने यह देखा कितने अच्छे से क्या दूर्य दूर्य थो एकन सर की वीडियो है फ्रेंज और जो बोलने का बोलने का जो तरीका है बहुत ही अच्छा है और इंफोमेशन वाली वीडियो है बहुत अच्छे डीटे oppress में समझाया है हम लोगों को कितना चीज और मुझे तो उसमें बहुत हसी है कि बच्चा को ऐसा नहीं माना चाहिए ना बच्चा है बगड़ गया है बच्चा है अरे इतना दोड़ी मारते हैं बच्चा को और एक और एक और एक अपने मानेक साहां नहीं हो सवाल आख से नीच हम लेके आएंगे दो थी दिन में हम सेकंड पार्ट भी लेके आएंगे फ्रेंज और वीडियो में काफी इंफोमेशन है अच्छी और इव खांसर का जो बुलने का तरीका इतना अच्छा है कि हमको एक्षाइट करके रखते हैं इतना और 17 मिलेट का वीडियो निकल गया पता मज़ा भी आया खांसर का वीडियो में और यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब जरूर करना और सपोर्ट करना और कमेंस भी कर सकते हो और आपको कोई रियक्शन दिलवाना है तो हमको कमेंस बेजिए फ्रेंस आप लिंक भी वीडियो की और सपोर्ट जरूर करिये फ्रेंस क्योंकि हमारा नया नया चैनल है और बाई-बाई अब जल्दी मिलते हैं इसके सेकिंड पार्ट में और बैल आइकन भी क्लिक कीजिएगा ताकि हम लोग की जो वीडियो भेज़े आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे हां और स प्रस्क्राइब जरूर करना खांसर बोले ना धूर देंगे बाई-बाई-बाई-जय हिंद